नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त सुनील और आप देख रहे हैं विजड़म Unplugged आप इस चैनल को यूटूब चैनल के उपर भी इस वीडियो को देख सकते हैं विजट कीजिए यूटूब चैनल और वहां पर वहां पर वहां पर आपको बहुत सारी एजुकेशनल डिजारेवल कंटेंट मिल जाएगा तो आज इस वीडियो में मैं आपको लेकर के आ रहा हूँ Economics Basic ठेक हैं बहुत सारे मेरे को WhatsApp के तुरूबी Message आया और Facebook पे जो Digital Commission पेज है ऐस वहले हैं यूटूब के उपर भी कि Economics को किस परकार से तयार करें क्योंकि Economics में questions में उनका answer देना मुश्किल हो जाता उसका कारण यही है कि Economics के जब तक आपको concept clear नहीं होंगे तब तक आप उसके MCQ अची तरह से answer नहीं दे पाएंगे तो concept के लिए आपको basic जो होता है Economics का अर्थसासर का उसको समझना जरूरी है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम मैं NCRT Booster लेकर किया हैं जिसमें series of videos लेकर किया हूँगा शुरूहात हम कर रहे हैं Economics से आज हमने लिया है 9th class का जो first chapter economics का उससे शुरूहात करेंगे और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो comment box में अपनी राए जुरूर दीजिएगा और साथ में शेयर करते जाए इस वीडियो को ताकि maximum लोगों तक हम पहुँच पाएं तो चलिए शुरू करते हैं जो नौमिक्रास का पहला chapter है वो production के regarding है वहाँ पे पालंपूर नाम का एक जो village है काल्पनिक village लिया गया पालंपूर नाम का और उस village में जो activities हैं उनको explain करके basic जो अर्थ शांस्तर उसको समझने की कोशिश की है एक गाउं को एक देश की तरह ए कौन-कौन इस activities हो रही है और किस परकार से गाउं की अर्थ विवस्ता चलती है तो वहां से आपको बहुत से चीज़े clear होगी मैं मनता हूं कि अगर आप multiple choice question लगाते हैं 1000 या 2000 economics के और उनको याद करने की कोशिश करते हैं उससे बहतर है कि आप 40 या 50 जो concept है economics के उसको अगर production जो है वो आपका agriculture और industrial दो परकार का होता है हो सकता है ठीक है जैसे agriculture की अगर हम बात कर activity की तो उसमे cultivation of crops यानि खेती वाड़ी जो हम करते हैं जो फसल होगा आते हैं वो आपके agriculture production में आ गया ठीक है और industrial production की बात करें तो manufacturing है जैसे आप कोई गन्ने का किसान है उसने किसी को गन्ना बेचा और उस गन्ने से आपके juice बनाने की जो factory है वहाँ पर आपका गुड़ बनाने की गन्ने से गुड़ बन रहा है या आपका घड़े बनाने का जो आपका काम होता है गाओं वहाँ से गड़े बन रहे हैं लोए वाले का काम हो रहा है जूते का काम हो रहा है बह प्रड़क्शन क्या होता है आपको पता कि भारत में जो आपका 70% से ज़ादा पॉपलेशन भारत में आपकी क्रिशी के ओपर नेरवर करती गाउं में रहती है और गाउं में आपकी अगरीकल्चर अक्टिविटीज होती है तो गाउं में जितनी भी जुरूर्ण की चीज़ें होती है आप जीने के लिए और जीवन यापन करने के लिए आपको बस्तुई भी चाहिए और सेवाएं भी चाहिए बस्तुई यानि कि जो भी रोज मला कि आपकी रोटी का बड़ा मकान चाहिए और सेवाएं मतलब आपको ट्रांस्पोर्टेशन भी चाहिए आपको स्वास्ते सर्विस दी जा रही है, ट्रांस्पोर्टेशन ने वहां से समान की डुलाई और आप लोग एक गाउं से दूसरे गाउं जा रहे हैं, तो इस प्रकार से गोट्जन सर्विस जो हैं, गाउं में लोकली ही प्रडिउस होती हैं, ठीक है, मैक्सिमम, इसलिए ग मतलब गी अच्छी जगा है, जहां पर हम प्रड़क्शन के वेसी कंसर्प्ट को समझ सकते हैं, स्टोरी ओफ इमाजिनेरी, पालंपूर विलेज, ठीक है, पालंपूर विलेज जो एक काल्पनिक विलेज लिया गया है, गाउं है, पालंपूर, एक काल्पनिक नाम रखा है, भारत में किसी भी शेयर मेंगी हो सकताा, यहां पे लोग रहते हैं, ठीक है, हरी एक तरह के लोग रहते हैं, आमीर भी है, वहां पे गरीब भी हैं, और वहां पे डिफरेंट डाइप की activity हो रही है, ठीक है, प्रडॉक्शन की activities, जैसे फार्मिंग जो हैं वहां पर, खेती करना यहां की main production activity है वहां पर आप फसले होगा रहे हैं कि किसान्खेत में हल चला रहे हैं वहां बीज को खेत में डला जा रहा है उसके बद production होती है तो यह production की main activity है गवाव में ठीक है non production की activity अगर हम कहें तो वहां पर small manufacturing हो रही है तो इसको कहते हैं हम small manufacturing ठीक है और उस परकार उसी परकार से आप जैसे मालो कपडा कपडा हो दियो हो गया कोई आपका धागा है धागे से जो है जैसे गाओं में दीक है खटी होती है उसमें शौल बनाए जा रहे हैं चत्रे बनाए जा रही है शौपकेपिंग है दुकानदा यह हो रहा है वह transportation है तो यह farming को छोड़ करके जो भी activities है उनको non-production activities कहते हैं ठीक है now requirement for the production of goods and services अगर आपको goods और services को produce करना है तो उसके लिए क्या-क्या requirement चाहिए goods होती है जितनी वस्तु हैं जो हमें जीवन यापन करने के लिए चाहिए चाहिए वो रोटी है कपड़ा है ठीक है और services मतलब सेवाएं जैसे हमें hospital भी चाहिए hospital चाहिए bank चाहिए transportation के लिए बसे चाहिए ठीक है तो यह सारी की सारी goods and services जो है इनकी requirement requirement for production of goods and services इनकी production करने के लिए क्या care requirement तो सबसे पहले मालो हमें good बनाने की एक factory लगानी है उद्योग लगाना है ठीक है तो उसके लिए पहले क्या चाहिए जमीन चाहिए ठीक है जिसके ओपर हम दुगान जैसी शट जैसा बना कि या यूँ कहीं कि छोटी च्छोटा factory बना करके shelter बना करके वहां प बर कहते हैं ठीक है उसको फीजिकल capital चाहिए हमें यानि की machinery चाहिए जितना भी वहां पर instrument और टूल है machine है ठीक है जितने भी आफके capital उसको fixed capital कहते है working capital गुर्बनाने के लिए हमें गन्ना चाहिए पानी चाहिए raw material चाहिए ठीक है जो भी जितना भी raw material money चाहिए ठीक है तो उसको कहते हैं working capital fixed capital का मतलब यह होता है कि जो भी आप जैसे building है machine है tools है ठीक है यह सारी चीजिए जो use कर रहे हैं आप किसी factory में production करने के लिए जो दौरा यूज हो रही है fixed है ठीक है वो production के दौरान वो खतम नहीं हो रही है जैसे मालों आप गन्ना यूज कर रहे हैं गन्न पानी और गहरा यह सारे raw material जितना हुआ money हुआ in hand वह आपका working capital में आ गया तो that is the difference between fixed capital and working capital उसके बाद चौता factor होता है आपका human capital जो की बहुत intelligence है जिसने भी सोचा कि किस परकार से मैं यह यह technique लगाऊंगा और ऐसे से काम करके इतने मजदूर रखूंगा इतनी उनको वेमे enterprise ठीक है knowledge और enterprise को हम human capital वोलते हैं उसको हम human capital वोलते हैं तो human capital जो है वो पूरा का पूरा इनको use करके finally production निकालती है ठीक है तो यह आपको चारों टर्में basic के यह समझ जाने चाहिए ठीक है तो requirement के है production के लिए land, labor, physical capital, human capital जब आदमी का दिमाग नहीं चलेगा दिमाग नहीं investment कैसे करना है और पैसा वहाँ पर नहीं लगाएगा ठीक है strategies अब नहीं अपना हैगा तो कैसे यह production हो पाएगी ठीक है that is called human capital so these are the four requirements for production इस परकार से जितने वी यह चार फेक्टर है land, labor, machinery और human intelligence, human capital इन चारों को जब organized तरीके से use किया जाता है ठीक है knowledge और enterprise के द्वरा जब इसको चारों को organized तरीके से हम ढालेंगे तब जाकर के final आपकी production होती है now यह हमने थोड़ा सा basic term पड़ी हमने पहले chapter में ninth class जिसका नाम है story of palampur village जिसमें हमने देखा कि गाओं में different type की activities हो रही है कुछ आपकी agricultural activities है, non agricultural activities है जैसे आपकी industry है, manufacturing है ठीक है और हमने finally देखा कि इन चारों को तभी फाइदा जब हम इसकी organized तरीके से इसको हम organized तरीकी six को execute करते हैं तब जा करके final production होता है ठीक है तो आप यह चारों डर में समझ गया होंगे अब हम लेते हैं को multiple choice question देखते हैं कि आपको कितना समझ आया है तो हमारा यह पहला question है tools machine building can be used in production over many years and our card tools machine और building जो भी production किसी भी चीज़ की production करने के लिए हम use करते हैं उनको क्या कहते हैं ठीक है आप comment box में लिखें क्योंकि यह building fix है machine fix है tool fix इसको reuse नहीं हो इसका reuse करते हैं यह आपका production में खतम नहीं होता ठीक है तो इसको हम fixed capital कहते हैं right next one is raw material and money in hand जितना भी raw material होता और money in hand उसको क्या कहते हैं working capital fixed capital human capital या none of these तो इसका right answer है आप comment box में भी लिख सकते हैं इसका right answer है आपका working capital जितना भी raw material और money in hand होता है उसको हम working capital कहते हैं तो इसका right answer option A question number next knowledge and enterprise to be able to put together land labor and physical capital and produced and output is card यानि कि जब हम knowledge और enterprise का use करके land को labor को और physical capital को से finally हम output निकालते हैं जैसे जमीन है ठीक है labor भी आ गई और raw material गन्ना वगरा सारा आ गया इनको सब को use करके हमने good बना दिया ठीक है तो final good का बने जब हम knowledge लगाएंगे और enterprise लगाएंगे ठीक है तो knowledge और enterprise लगाएंगे जब इनको हम execute करते हैं तो उसको कहते हैं हम human capital तो इस परकार से देखा working capital, physical capital, human capital ये तीनों चीज़ों का आपको अच्छे से knowledge होगा आई होप और जो आगे जब भी इस chapter में हम आगे बढ़ेंगे देरे अभी मैं बिलकुर slow चल रहा हूँ ता कि आपको concept अच्छी से clear हो जाएं जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपकी knowledge और wisdom बढ़ती जाएगी और आप हमारी speed भी आगे बढ़ती जाएगी तो इस प्रकार से आज की वीडियो के लिए इतना ही काफी है और इसके उपर आप से अपने feedback को suggestion जरूर comment box में दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को share कीजिए आपकी कोई राय है आपका कुछ suggestion है वीडियो के regarding तो आप जरूर पूछिएगा thank you so much